अपने खुद का मरने का इंतज़ार कर रहे हैं आप।
हाँ।
ऐसा क्यों दादाजी? ज़िंदगी बोझ लगने लगा है क्या?
क्या क्या करें? इसमें तो तकलीफ़ है।
अच्छा।
अब वो में नहीं तकलीफ़ है, चल जाएगा तो किसी से हमारा कोई धंधा नहीं रहेगा।
अभी हम लोग Muzaffarpur के एक ऐसे गांव में हैं जहां के एक पति पत्नी अपना खुद का श्राद्ध खुद के हाथों से कर दिए हैं। देख सकते हैं हमारे कैमरे में एक बाबा जी दिखाई दे रहे होंगे, वो और उनकी पत्नी, उनकी पत्नी भी शायद दिखाई दे रही होगी। और ये घर है, इनका एक छोटा सा आशियाना है, इसी आशियाने में ये लोग रहते हैं। इनका उम्र लमसम अब अंतिम पड़ाव पे है। इनका जीवन कब कल का सूरज ना देखे ये पता नहीं, ये मालिक के हाथ में है। लेकिन ये लोग अपना खुद का पिंडदान, खुद का जो क्रियाक्रम होता है हिंदू रीति रिवाज से, वो खुद का जो अंतिम संस्कार जो होता है, जो इंसान के गुजरने के बाद होता है, वो जीवित रहते हुए ये दादाजी और दादी जी दोनों लोग मिलकर कर दिए। क्या नाम है दादाजी?
विश्वास है।
विश्वनाथ राय।
हाँ।
आप ही अपना खुद का श्राद्ध जीवित रहते कर दिए,
सब कर दिया।
क्यों कर दिए?
कर दिया, अब कोई आदमी हम आगे पीछे नहीं है तो नहीं करेंगे तो कोई तो करेगा नहीं।
अच्छा। हाँ।
इतना खर्चा तो वो करेगा नहीं, इसलिए हम अपना सामने में कर दिया।
कितना पैसा लगा ये सब करने में?
पैसा कम से कम हमरा धरिए साढ़े सात हज़ार गाड़ी भाड़ा
हाँ।
और वहाँ चार हज़ार हाँ पंडा के
हाँ। हाँ।
और यहाँ भोज भंडार करा उसमें बाईस तेईस हज़ार गया।
अच्छा।
आँख भी अब मंदा मिल जाता है।
अच्छा, आंख दिखाई नहीं देता है आपसे आपको?
हाँ नहीं हाँ यही आँख से थोड़ा लगता है, ये आँख एकदम चौपट है।
अच्छा। अच्छा। कितना उम्र हो चुका है आपका?
हाँ
कितना उम्र हो चुका है?
उम्र तो बहुत मैंने हो गया, पचास साल का है।
कितना हो गया है? पचासी साल का उम्र हो चुका है।
अब वही हमारा है ना,
हम्म।
उससे तो बेसी हुआ,
अच्छा, आपकी पत्नी से आपका उम्र ज़्यादा है।
ज़्यादा है।
अच्छा।
हाँ
अच्छा, ये बताइए दादाजी, आपके परिवार में कौन कौन है?
परिवार में हमारा कोई नहीं है, कोई नहीं।
कोई नहीं है। कितने भाई आप हैं?
भाई तो रहा तीन भाई, तीन भाई में दो गो गुजर गया, एगो हम है।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, वो लोग नहीं मानते हैं?
हाँ ना
नहीं मानते हैं।
ज़मीन थोड़ा रहा, वो ज़मीन उसको लिख दिया।
हम्म। अच्छा, आप लिख दिए हैं।
हाँ लिख दिया, वो चालाक हो गया,
अच्छा। अच्छा, आपका ज़मीन भी ले लिए और आपको देखते भी नहीं हैं।
अब देखते भी नहीं है।
देख सकते हैं कैसा ज़माना आ गया है कि अपना धन संपत्ति देने के बावजूद भी दादाजी को अब अपना भाई भी पराया लगने लगा है, वो देखते नहीं हैं इनको। इसीलिए इन्होंने सोचा कि खुद का श्राद्ध क्यों नहीं कर लिया जाए, क्यों ज़माने पे बोझ पड़ा जाए इस दुनिया को छोड़ के जाने के बाद। दादाजी कौन सुझाव दिया कि आपको ये चीज़ करना चाहिए?
आदमी सब आदमी एक ही बात बोलता है
अच्छा।
कि नहीं कुछ करेगा तो एक दिन कोई नहीं करेगा।
हम्म। अच्छा, आप नहीं कीजिएगा तो कोई नहीं करेगा, ऐसा लोग बोलता है।
हाँ कोई नहीं। हाँ।
हम्म।
हम देखा जाए भाई ये पैसा हम रख के क्या करेंगे?
अच्छा।
ये पैसा ये धन से हमें कोई ज़रूरत नहीं है।
अच्छा, धन संपत्ति से आपको कोई ज़रूरत नहीं है।
कोई दरकार नहीं। बस अपना हम दस आदमी के खिया पिया कर दिया।
अच्छा।
हाँ किया से खर्चा बर्चा सब लग गया। लग गया अभी जैसे भगवान
हम्म।
जय दिन घीचस।
अच्छा, अपने खुद का मरने का इंतज़ार कर रहे हैं आप।
हाँ।
ऐसा क्यों दादाजी? ज़िंदगी बोझ लगने लगा है क्या?
क्या क्या करें? इसमें तो तकलीफ़ है।
अच्छा।
अब वो में नहीं तकलीफ़ है। चल जाएगा तो किसी से हमारा कोई धंधा नहीं रहेगा
अच्छा।
अस्थिर रहेगा।
अच्छा।
इसीलिए हम बाट जोता जो कब हम चले जाए।
अच्छा, ये चीज़ सोच रहे हैं कि कब ये दुनिया छोड़ के चले जाएं।
हाँ
अच्छा। पत्नी पत, आपकी पत्नी आपको मानती है?
हाँ।
अच्छा।
हम लोग का दोनों एक गति चलता है।
अच्छा, एक रास्ते पे चलते हैं दोनों आदमी।
हाँ।
अच्छा, कभी झगड़ा वगैरह भी होता है?
झगड़ा तो होता है तो टाइम पर कभी हो गया दो बात तब फिर इकट्ठा हो गया।
तो आप लोग वृद्धाश्रम क्यों नहीं चले जाते हैं?
है?
वृद्धाश्रम होता है जहाँ पे बुजुर्ग लोग रहते हैं, वहाँ क्यों नहीं चले जाते हैं?
सब ये बोलता है हम नहीं जाएगा।
हैं?
ये बोलता है हम नहीं जाएगा।
अच्छा, पत्नी बोलती है कि नहीं जाएंगे।
हाँ हाँ।
अच्छा।
हम कहे ठीक है, नहीं जाएगा तो यहीं पर दुख सुख काटो,
अच्छा, खाना कौन बनाता है?
अपने बनाता है।
कौन आप बनाते हैं?
हाँ हाँ
आप खाना बनाते हैं और पत्नी को खिलाते हैं।
हाँ।
अच्छा, कितना दिन से आप खाना बनाते हैं?
कम से कम हो गया बीस साल से।
बीस साल से आप खाना बना के पत्नी को खिलाते हैं।
हाँ।
पत्नी नहीं बनाती है?
ना वो तो आँख से लौकता ही नहीं है।
क्यों नहीं बनाती है? अच्छा, उनके आँख से नहीं दिखता है।
हाँ।
कितना दिन से नहीं दिखता है?
हो गया कि बीस साल का
बीस साल से अपने आपकी पत्नी को आँख से नहीं दिखाई देता है, आप खाना बना करके खिलाते हैं।
हाँ।
हम उसको खाना देता है, खाता है, चुपचाप बैठा रहता है।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
कहीं से कोनो चीज़ लाना है तो हमरा जा कर के ले आएगा और किसी से मंगाएगा,
अच्छा। हम्म।
यही काम है।
देख सकते हैं ये दादाजी जी हैं और इनकी पत्नी यहाँ पे हैं। क्या नाम है आपका?
नागो देवी।
नागो देवी। आपका उम्र कितना है?
ओ बोला है ना कितना ना ख्याल नहीं।
अस्सी।
मालूम नहीं हमें ख्याल नहीं है भूल गया
अच्छा, आपका खुद का उम्र मालूम नहीं है, याददाश्त कमज़ोर हो चुका है, याद नहीं रहता है,
नहीं। हाँ, कहाँ पर?
कुछ भी याद नहीं रहता है।
नहीं भूल जाते हैं।
अच्छा, आँख से दिखाई देता है कि नहीं?
नहीं सर।
हैं? नहीं देता है। खाना बना के कौन खिलाता है?
वही खिलाता है वही बनाते हैं।
आपके पत्नी पति?
हाँ।
अच्छा, कौ कितना दिन से आपको दिखाई नहीं देता है? हाथ हटा हटा के बोलिए।
तो ये हो गया कुछ दिन।
कितना दिन?
तो ये हो गया बीस पच्चीस बछर हो गया।
बीस पच्चीस साल हो गया आपको आँख से दिखाई नहीं देता है।
नहीं नहीं।
अच्छा, तो कैसे अपना क्रियाक्रम करते हैं?
ऐसा ही बोल के जाते हैं दिखलाते हैं पास में लेके जाते हैं बाथरूम में ले जाके बैठा देते
हम्म। अच्छा। अच्छा, यही सब चीज़ करते हैं। कितना मानते हैं ये आपको?
कितना मानेगा जी कोई तो है ना कोनो बात होगा तो हम ही बोलेगा उसी से वो बोलेगा हमसे।
हम्म हम्म।
कोई बात के ज़रूरी लगेगा तो उसी से बोलेगा वो भी कहलाएगा तो हम वो हम भी से बोलेगा।
अच्छा अच्छा दादी, ये जो आप लोग दोनों आदमी क्रियाक्रम किए हैं, सीधे एक एक आदमी का हुआ है कि दोनों आदमी का हुआ है?
नहीं सर दोनों आदमी के हो गया।
दोनों आदमी का क्रियाक्रम हो चुका है।
हो गया।
अच्छा, तो आ ये सुझाव आप दिए थे?
नहीं गाँव के लोग सबको एक बात बोलते रहा।
अच्छा।
ये आप लोग ज़िंदगी है ना अपना ज़िंदगी में यदि काम काज कर लेगा ना तो आप लोग का ठीक रहेगा।
हम्म। हम्म।
कोई पर कोनो भीड़ भाव नहीं रहेगा।
हम्म। हम्म।
सीधा मर जाएगा तो कोई आदमी बोलू आप लोग के अथी कर देगा।
हम्म। हम्म।
बाकी एक एक काम झमेला जो है ऐसे ऐसे नहीं तो आप लोग हो जाइए कह के।
अच्छा।
तो उसे कर दिया।
अच्छा दादी, ये बताइए कि आप लोग का जो इनके भाई है वो लोग कुछ सपोर्ट नहीं करते हैं?
कुछ नहीं सर।
अच्छा, आपका कितना ज़मीन जाता था?
जीवन जथा रहा।
कितना था?
कितना ज़मीन था आपको?
पहले हम थोड़ा बिक्री कर दिया था।
अच्छा।
हाँ तीन कट्ठा।
तीन कट्ठा बेचे थे।
हाँ और हमारा रह गया सात कट्ठा।
अच्छा। अभी सात कट्ठा है।
सात कट्ठा तो लिख दिया।
किसको लिख दिए?
भतीजा को।
भतीजा को।
हाँ।
देख सकते हैं किस प्रकार से इनका कहानी है, पति पत्नी में कितना प्रेम है और ये लोग अपना पिंडदान करके अपने मृत्यु का इंतज़ार कर रहे हैं। इनका मानना ये है और पंडितों का, विद्वानों का मानना ये है कि अपना खुद का पिंडदान करने से इंसान का आयु कम हो जाता है और जल्दी इंसान इस धरती को छोड़, धरातल को छोड़कर परलोक सिधार जाता है। बाकी क्या कुछ कहना है कमेंट में ज़रूर बताइए, इन लोगों का सोच कैसा है। धन्यवाद।